Hello friends, this is Ganesh. आज की वीडियो में हम देखेंगे हमारा DIWALI fireworks stash 2020 PART7। इस वीडियो को लाइक करें, नीचे लाल वाला बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला फायरवर्क हमारे पास है रविंद्रास ब्रांड का विज व्हील। ये एक चक्री है, इसकी एमआरपी लिखी है टू ट्वेंटी फाइव रुपीज़ और ये एक ग्रीन क्रैकर है। हमें ये पड़ा है वन हंड्रेड रुपीज़ का। होलसेल में काफ़ी सस्ता मिल सकता है, सिक्सटी टू एट्टी रुपीज़ का। एक डब्बे में आते हैं फाइव पीसेस। ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी का बॉक्स है। चलिए इसे खोल कर देखते हैं। ये शायद एक विस्लिंग ग्राउंड चक्कर है, यानी कि जब ये चलेगी तो काफ़ी ज़ोरदार सीटी की आवाज़ निकलेगी इसमें से। ऐसी चक्रीज में यूजुअली फ्यूज़ भी दिया होता है, जिससे कि आप काफ़ी आसानी से जला सकते हैं इनको। तो हमने इसका प्लास्टिक रैपर उतार दिया है। चलिए अब इसे खोल कर देखते हैं कैसे अंदर से सारी चक्रीज। वाह क्या बात है। तो ये देखिए दोस्तों, कितनी प्रीमियम क्वालिटी की चक्री है इसमें, एकदम टॉप क्लास। इस पैकेट को निकाल लेते हैं बाहर और ये देखिए क्लोज़अप में कितनी अच्छी क्वालिटी है। चलिए इस पैकेट को खोल के एक पीस क्लोज़अप में देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, क्लोज़अप में एक पीस, इसके ऊपर लिखा है विज व्हील, बीच में ब्रांडिंग है और नीचे लिखा है रविंद्रास फायरवर्क्स शिवाकाशी। और ये देखिए हमको एक बॉम्ब सा क्रैकर सा दिख रहा है इसके अंदर, शायद इसी में से सीटी निकलती होगी। और ये देखिए बैक साइड से यहाँ से सीटी की आवाज़ आती होगी, तो मुझे लगता है काफ़ी ज़ोर की आवाज़ आएगी इसमें से सीटी की, काफ़ी ज़ोरदार आवाज़ आएगी और काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इसकी। चलिए नेक्स्ट फायरवर्क देखते हैं। नेक्स्ट फायरवर्क हमारे पास है गुड़िया ब्रांड का मिनी पर्ल फ्लावर पॉट्स। इसकी एमआरपी लिखी है थ्री हंड्रेड रुपीज़, लेकिन हमें ये बॉक्स मिला है एटी रुपीज़ का। होल सेल में सिक्सटी रुपीज़ का भी मिल सकता है। एक डब्बे में आते हैं पाँच मटका अनार। चलिए इसे खोलकर देखते हैं। मटका अनार काफ़ी ज़्यादा देर तक चलते हैं as compare to other flower pots. इन मटका अनार का शायद क्रैकलिंग इफेक्ट होता है। और ये देखिए आप कितनी अच्छी क्वालिटी है इन मटका अनार की। एक पीस कुछ ऐसा है। चलिए एक पीस क्लोजअप में देखते हैं। इसके ऊपर लिखा है गुड़िया फायरवर्क्स और ये देखिए चारों तरफ से फॉइल लगी है गुड़िया ब्रांड की, एकदम प्रीमियम क्वालिटी की जैसा। इनका साइज थोड़ा छोटा है तो मुझे लगता है कम से कम पंद्रह से बीस सेकंड चलेंगे ये वाले फ्लावर पॉट्स। चलिए नेक्स्ट फायरवर्क देखते हैं। नेक्स्ट फायर क्रैकर हमारे पास है कृष्ण रजिस्टर्ड ब्रांड की एटम बॉम्ब फॉइल्स। इसकी एमआरपी लिखी है वन एटी टू रुपीज़, लेकिन हमें ये बॉक्स मिला है थर्टी रुपीज़ का। होलसेल में और भी सस्ता मिल सकता है आपको ये वाला बॉक्स। ये भी एक ग्रीन क्रैकर है। चलिए इसे खोल कर देखते हैं कैसी है इनकी क्वालिटी अंदर से।
तो ये देखिए दोस्तों, अंदर से काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इन crackers की, बहुत ही ज़ोरदार आवाज़ होगी मेरे हिसाब से। चलिए एक पीस क्लोजअप में देखते हैं। ये देखिए, इसके ऊपर लिखा है एटम और साथ में लिखा है बॉम्ब और पूरा इसे रैपर सा लगा है जिससे कि फ्यूज़ टिका हुआ है। चलिए इस रैपर को हटा के इस फ्यूज़ को क्लोजअप में देखते हैं। और ये देखिए फ्यूज़, आप इसमें फ्यूज़ अच्छा दिया है ताकि आपको भागने का समय मिल जाए। ऐसे crackers को हमेशा अडल्ट सुपरविजन के अंडर जलाएं और बहुत ही केयरफुली जलाएं। चलिए अगला क्रैकर देखते हैं। नेक्स्ट फायरवर्क हमारे पास है तुषार ब्रांड की कलर स्पार्कलर्स नंबर 15। इसकी एमआरपी लिखी है सिक्सटी रुपीज़, लेकिन हमें ये बॉक्स मिला है ट्वेंटी रुपीज़ का। होलसेल में टेन रुपीज़ का भी मिल सकता है। ये ट्वेंटी सेंटीमीटर्स की स्पार्कलर्स है और एक डब्बे में दस पीस आते हैं। चलिए इसे खोल कर देखते हैं। तो अंदर से ये बिल्कुल एक नॉर्मल स्पार्कलर की तरह है, पर इसकी खास बात यह है कि बाकी स्पार्कलर से कंपेयर करें तो इसका प्राइस काफ़ी कम है। जैसे कि अगर आप इसे होलसेल में यानी कि पाँच डब्बे एक साथ लें तो आपको एक डब्बा केवल दस रुपये का मिलता है और उससे सस्ता भी मिल सकता है। इसमें मेटल पार्ट भी काफ़ी दिया है जिससे पकड़ने में आसानी हो। चलिए नेक्स्ट क्रैकर देखते हैं। अगला क्रैकर हमारे पास है श्री कृष्णास का रॉकेट बॉम्ब। इसकी एमआरपी लिखी है एटी एट रुपीज़, लेकिन हमें यह बॉक्स मिला है ओनली थर्टी रुपीज़ का। होलसेल में ट्वेंटी रुपीज़ का भी मिल सकता है ये वाला रॉकेट बॉम्ब। एक डब्बे में आते हैं दस पीस। चलिए इसे खोलकर देखते हैं। ये काफी छोटे साइज के लगभग 25 सेंटीमीटर के रॉकेट है और आकाश में जाके शायद सिंगल रिपोर्ट यानी कि एक साउंड करते हैं। ये देखिए, आप क्लोजअप में देख सकते हैं इस रॉकेट का टॉप पार्ट। इसका फ्यूज भी अच्छा है। इतना सस्ता रॉकेट मैंने शायद आज से पहले कभी नहीं देखा था। अगर आप देखना चाहते हैं मैं इतना सस्ता रॉकेट कहां से लाया हूं तो ऊपर आई बटन क्लिक करके आप दिवाली क्रैकर शॉपिंग वीलॉग देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्रैकर देखते हैं। नेक्स्ट फायरवर्क हमारे पास है सुनिंदिया ब्रांड का मिनियंस रेड स्काई शॉट। इसकी एमआरपी लिखी है थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, लेकिन हमें यह बॉक्स मिला है फिफ्टी रुपीज़ का। एक डब्बे में आता है एक पीस। चलिए इसे खोलकर देखते हैं। इसके अंदर सिंगल शॉट आता है जिसका शेल सवा एक इंच का है। इस स्काई शॉट का इफेक्ट रेड कलर का होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं इसके ऊपर भी प्रॉपर ब्रांडिंग की है, सनशाइन ब्रांड पूरा लिखा है। और ये देखिए बॉटम पार्ट, और ये देखिए इसका फ्यूज़ भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। इसके ऊपर टेप लगी है जिसे हमेशा हटा देना चाहिए ताकि फ्यूज़ आधे में कभी बंद ना हो। और ये देखिए इसका फ्यूज़ नॉर्मल फ्यूज़ से भी मोटा है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, आधे में कभी बुझेगा नहीं। और ये देखिए इसका टॉप पार्ट भी एकदम सॉलिड है, कच्चा नहीं है कार्डबोर्ड के जैसा, एकदम सॉलिड टॉप पार्ट है। और ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का स्काई शॉट लगा मुझे। चलिए नेक्स्ट क्रैकर देखते हैं। नेक्स्ट फायरक्रैकर हमारे पास है सनशाइन ब्रांड के पैरेट CRACKERS. इसका हमने पूरा बंडल लिया है दस पैकेट्स का। एक पैकेट में पांच पीस होते हैं और ये पूरा बंडल हमें पड़ा है सिर्फ वन हंड्रेड रुपीज़ का। होलसेल में और सस्ता भी मिल सकता है, यानी कि एक पैकेट हमें पड़ा सिर्फ टेन रुपीज़ का और एक पीस पड़ा हमें टू रुपीज़ का। चलिए इसे खोल कर देखते हैं और फिर एक पीस को देखते हैं कैसा है क्लोजअप में।
ऐसे crackers को साउथ इंडिया में कुरुवी भी कहा जाता है। अपने प्राइस के हिसाब से इन crackers की आवाज़ काफ़ी अच्छी होती है और इनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी होती है। तो ये देखिए हमने प्लास्टिक रैपर लगभग निकाल दिया है इसके ऊपर से और इसके ऊपर देखिए दो कार्डबोर्ड हैं दोनों एजिस पे जो कि नीचे गिर गए, जिन पे ब्रांडिंग थी। और ये देखिए ये देखिए रस्सी है जिसे हम खोल कर देखते हैं एक पीस। तो इसे वैसे यूजुअली काटा जाता है, लेकिन मैंने वैसे ही खोल दी इसकी गांठ। और ये देखिए गांठ खुल चुकी है और ये दो पीस नीचे गिर गए गलती से। और ये देखिए सारे crackers, इनके ऊपर सुनिंदिया लिखा है, तो शायद सनशाइन और सुनिंदिया एक ही ब्रांड होगा। और ये देखिए पैरेट crackers, इनके ऊपर पैरेट बना है, नीचे ब्रांडिंग है, ऊपर सुनिंदिया लिखा है और एकदम प्रीमियम क्वालिटी लग रही है। इसी साल का है ये क्रैकर मैन्युफैक्चर्ड। और ये देखिए बॉटम पार्ट, नीचे से देखिए पेपर लगा है और ये टॉप पार्ट काफ़ी अच्छी क्वालिटी के फ्यूज़ हैं इसमें। इस वाले में लंबे फ्यूज़ दिए हैं ताकि थोड़ा दूर जाने का आराम से टाइम मिल जाए। चलिए इसका भी प्लास्टिक रैपर निकाल के अंदर से इनको ढंग से देखते हैं क्या है इनकी क्वालिटी और कैसे हैं ये दिखने में। ऐसे में पहले लक्ष्मी crackers जो आते हैं वो भी इसी टाइप के होते हैं, लेकिन अब जो ऊपर की जो पिक्चर्स होती हैं वो लगभग सभी ब्रांड्स ने चेंज कर दी है लक्ष्मी माता की फ़ोटोज़ से। तो ये देखिए हमने निकाल दिया है इसका प्लास्टिक रैपर और इसके ऊपर लिखा है पैरेट crackers पिछली साइड। अब क्लोज़अप में देखते हैं हम बिल्कुल क्लोज़अप में कैसे हैं ये। तो ये देखिए एक पीस हमने उठा लिया है, इसके ऊपर प्रॉपर ब्रांडिंग है, सुनिंदिया लिखा है जैसा कि हमने देखा पहले। फुल जूम करके ये देखिए बॉटम पार्ट और ये देखिए टॉप पार्ट। जैसा कि हम देख सकते हैं इसका फ्यूज़ काफ़ी अच्छा है और इसके अंदर जो क्रैकर है वो नॉर्मल जो साइज़ दिख रहा है उसे थोड़ा छोटा होता है। जो प्रेशर बनता है बाहर के पेपर से उस क्रैकर पे, उससे वो बड़ी जोर का फटता है। चलिए अब नेक्स्ट क्रैकर देखते हैं। नेक्स्ट फायर क्रैकर हमारे पास है सनशाइन ब्रांड के फ्लावर पॉट्स बिग। इसकी एमआरपी लिखी है वन सिक्सटी फाइव रुपीज़, लेकिन हमें यह बॉक्स मिला है सिर्फ थर्टी रुपीज़ का। होलसेल में और सस्ता भी मिल सकता है आपको ये वाला क्रैकर। एक डब्बे में आते हैं दस पीस। चलिए इसे खोल कर देखते हैं। तो ये देखिए इसके अंदर छोटे छोटे से अनार हैं जिनका शायद सिंपल इफेक्ट होगा जो एक आम अनार का होता है। मेरे हिसाब से ये चलेंगे पाँच से सात सेकंड के लिए। एक पीस क्लोजअप में कुछ ऐसा है। इस पीस के ऊपर भी प्रॉपर ब्रांडिंग की हुई है सनशाइन बिग। और ये देखिए इसका बॉटम पार्ट सॉलिड है, कागज़ क्वालिटी का नहीं है। और ये टॉप पार्ट इसके अंदर फ्यूज़ होता है और फ्यूज़ भी अच्छा है इसका, बेकार सा नहीं है। अपने प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छी क्वालिटी का फ्लावर पॉट है। चलिए नेक्स्ट क्रैकर देखते हैं। नेक्स्ट क्रैकर हमारे पास है जवान ब्रांड के मिनी फ्लैश बुलेट बॉम्ब। इसकी एमआरपी तो नहीं लिखी हुई, लेकिन आपको एक पीस मिल सकता है पंद्रह से बीस रुपए का। होलसेल में टेन रुपीज़ का भी मिल सकता है। एक डब्बे में आते हैं टेन पीसीज। चलिए इसे खोलकर देखते हैं। बुलेट बॉम्ब्स की खास बात यह होती है कि जब ये जलाए जाते हैं तो इनके अंदर से एक रबड़ की छोटी सी बुलेट निकलती है और वो बहुत सुंदर लगती है दिखने में। इसी वजह से इन crackers को कभी किसी डायरेक्शन में नहीं बल्कि आकाश की तरफ जलाना चाहिए।
यानी इनका जो फ्यूज़ है वो ऊपर की तरफ होना चाहिए, आसमान की तरफ। इन crackers की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। चलिए अब नेक्स्ट क्रैकर देखते हैं। नेक्स्ट फायर क्रैकर हमारे पास है रिमझिम कलर स्पार्कलर्स। इसकी कोई एमआरपी नहीं लिखी, लेकिन हमें ये एक बॉक्स मिला है दस रुपये का, टेन रुपीज़ का। होलसेल में आपको फाइव टू टेन रुपीज़ का पर बॉक्स मिल सकता है। एक बॉक्स में आते हैं टेन पीसेस। चलिए एक बॉक्स निकाल के उसे खोल कर देखते हैं कैसे है अंदर से। तो ये देखिए दोस्तों, एक बॉक्स कुछ इस प्रकार का है। इसके ऊपर प्रॉपर ब्रांडिंग है, रिमझिम कलर स्पार्कलर लिखा है। और ये देखिए साइड से कुछ ऐसा है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये टेन नंबर की स्पार्कलर्स है, दस नंबर की। ये अमृतसर का क्रैकर है, अमृतसर में मैन्युफैक्चरिंग हुई है शायद इसकी। और ये शायद फिफ्टीन सेंटीमीटर्स की स्पार्कलर्स है। चलिए अब इस बॉक्स को खोलकर देखते हैं अंदर से कैसी हैं स्पार्कलर्स। तो ये देखिए दोस्तों, काफ़ी छोटी छोटी फुलझड़ियाँ हैं इसके अंदर, जो कि मतलब बच्चों के लिए काफ़ी अच्छी होती हैं, उनको काफ़ी पसंद आती हैं ऐसी ऐसी छोटे छोटे बच्चों के लिए। ये सेफ भी होती हैं काफ़ी हद तक। इसमें थोड़ा सा ही इफेक्ट वाला एरिया होता है, यानी कि चलती थोड़ी कम देर के लिए है, लगभग पंद्रह से बीस सेकंड के लिए। सो फ्रेंड्स, ये सारे crackers हमें पड़े सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ के, होलसेल में थ्री हंड्रेड रुपीज़ के भी मिल सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। इस वीडियो को लाइक करें, एम करते हैं पाँच हज़ार लाइक्स के लिए। नीचे लाल वाला बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ करें और हंड्रेड के हम जल्दी से जल्दी करते हैं। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर जरूर करें। हमें कमेंट करके बताएं कि आप आगे क्या देखना चाहते हैं। आपसे मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।